नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का NISHCHAY ACADEMY के YouTube platform पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं सितंबर 2022 के अंतिम सप्ताह के लास्ट वीक के करंट अफेयर के इम्पोर्टेंट प्रश्न, जिसमें लास्ट वीक में जितने भी घटनाक्रम हुए सभी पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आने वाले वीडियो से अपडेट रहने के लिए बेल आइकन्स को भी दबा दें। तो चलिए आज का अंक शुरू करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है, हाल ही में किसे भारत के महान्यायवादी के रूप में नियुक्त किया गया है? भारत के नए अटॉर्नी जनरल बनाए गए हैं। ऑप्शन दिए गए हैं Shri K K Venugopal, Shri Mukul Rohatgi, Shri R Venkataramani, MC Setalvad. तो दोस्तों, हाल ही में भारत के महान्यायवादी के रूप में कार्य कर रहे थे के के वेणुगोपाल, उनका कार्यकाल समाप्त हो गया है। अब नए महान्यायवादी बनाए गए हैं आर वेंकटरमणी। इससे पूर्व भारत सरकार ने मुकुल रोहतगी को यह ऑफर किया था, नामित किया गया था महान्यायवादी के रूप में, परंतु उन्होंने पद लेने से अस्वीकार कर दिया। उसके बाद आर वेंकटरमणी भारत के नए महान्यायवादी होंगे और वो भारत के 16वें नंबर के 16th number के अटॉर्नी जनरल होंगे। के के वेणुगोपाल 15वें अटॉर्नी जनरल के रूप में कार्य कर रहे थे। आर वेंकटरमणी 16वें होंगे। इससे पूर्व मुकुल रोहतगी भी भारत के अटॉर्नी जनरल रह चुके हैं, महान्यायवादी रह चुके हैं, 14वें महान्यायवादी। MC Setalvad Bharat के पहले महान्यायवादी। सबसे पहले जानते हैं महान्यायवादी होते क्या दोस्तों। भारतीय संविधान के भाग 5 पार्ट 5 आर्टिकल 76(1) में अटॉर्नी जनरल का वर्णन किया गया है। भारत के राष्ट्रपति भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति करते हैं। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक महान्यायवादी पद पर बने रह सकते हैं। भारत के महान्यायवादी भारत सरकार के सबसे बड़े विधि अधिकारी तथा भारत सरकार के कानूनी सलाहकार होते हैं। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में शहीद आजम भगत सिंह जी की कौन सी जयंती मनाई गई है? ऑप्शन दिए गए हैं 115वीं, 116वीं, 117वीं और 118वीं। तो दोस्तों, हाल ही में भगत सिंह जी की 115वीं जयंती मनाई गई है। दोस्तों, आपको बता दें 28 सितंबर 1907 को पंजाब के बंग नामक गांव में भगत सिंह जी का जन्म हुआ था। भगत सिंह महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी व क्रांतिकारी थे। दिल्ली की सेंट्रल असेंबली तथा लाहौर में सांडर्स की हत्या में उन पर अभियोग चलाया गया था। 23 मार्च 1931 को बहुत ही अल्प आयु में, लगभग 23 वर्ष की आयु में, उनके साथी सुखदेव राजगुरु के साथ उन्हें फांसी दे दी गई थी लाहौर जेल में। 1928 में भगत सिंह जी के द्वारा हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का गठन किया गया था और इस वर्ष उनकी 115वीं जयंती मनाई गई है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना को कितनी अवधि के लिए बढ़ा दिया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं 3 माह, 6 माह, 1 वर्ष, 2 वर्ष।
तो दोस्तों, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को 3 माह के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। 1 अक्टूबर से लेकर 31 दिसंबर 2022 तक विस्तार करने का फैसला लिया गया है। इससे 80 करोड़ लोग लाभान्वित होंगे। इस योजना के तहत पात्र लाभार्थियों को प्रति माह 5 kg निःशुल्क खाद्यान्न उपलब्ध कराया जाता है। दोस्तों, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की शुरुआत 26 मार्च 2020 को ड्यूरिंग कोविड पैंडेमिक के दौरान भारत के प्रधानमंत्री ने इसकी शुरुआत की थी। यह एक फूड सिक्योरिटी वेलफेयर कार्यक्रम है। 3 माह के लिए इसको एक्सटेंड कर दिया गया। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में जारी इंडिया टूरिज्म रिपोर्ट 2022 के अनुसार सर्वाधिक विदेशी पर्यटकों वाला राज्य है। ऑप्शन दिए गए हैं महाराष्ट्र, तमिलनाडु, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। हाल ही में इंडिया टूरिज्म स्टैटिस्टिक 2022 नामक रिपोर्ट भारत के उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ जी के द्वारा जारी की गई, जिसमें सर्वाधिक विदेशी पर्यटकों वाला राज्य है महाराष्ट्र। पहले स्थान पर महाराष्ट्र, दूसरे स्थान पर है तमिलनाडु। दोस्तों, यह रिपोर्ट केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा जारी की जाती है। वर्तमान में पर्यटन मंत्रालय के मंत्री हैं श्री जी किशन रेड्डी। महाराष्ट्र की बात करते हैं दोस्तों, राजधानी है मुंबई। इसमें 1.26 मिलियन विदेशी पर्यटक इस वर्ष महाराष्ट्र में ट्रेवल उन्होंने विजिट किया। इसके बाद दूसरे स्थान पर है 1.23 मिलियन के साथ तमिलनाडु। दोस्तों, आपको बता दें महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। महाराष्ट्र के सीएम है श्री एकनाथ शिंदे। एकनाथ शिंदे वर्तमान में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं। गवर्नर के रूप में कार्य कर रहे हैं श्री भगत सिंह कोश्यारी। महाराष्ट्र में एलोरा, अजंता जैसी प्रसिद्ध गुफाएं यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में शामिल हैं, जबकि नवेगांव, तड़ोवा, गुगामल जैसे प्रसिद्ध नेशनल पार्क स्थित हैं महाराष्ट्र में। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसे भारत के चीफ ऑफ डिफेंस के रूप में नियुक्त किया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों। सीडीएस, नए सीडीएस नियुक्त किए गए हैं। ऑप्शन दिए गए हैं बिपिन रावत, श्री अनिल चौहान, श्री मनोज पांडे, श्री राजनाथ सिंह। तो दोस्तों, हाल ही में भारत के दूसरे second chief of defence CDS के रूप में नियुक्त किया गया है श्री अनिल चौहान जी को। पूर्व लेफ्टिनेंट जनरल रहे हैं और भारत के दूसरे सीडीएस के रूप में कार्य करेंगे। सीडीएस तीनों सेनाओं के मध्य समन्वय तथा सलाहकार का पद होता है। सैन्य मामलों के विभाग के सचिव के रूप में भी यह कार्य करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें सीडीएस का गठन 1 जनवरी 2020 को किया गया था।
इस पद का सृजन और भारत के पहले CDS थे जनरल बिपिन रावत। दोस्तों आपको बता दें कि वर्ष 2021 में देश के पहले CDS Shri Bipin Rawat का तमिलनाडु में 14 लोगों के साथ एक विमान दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी और तब से यह पद खाली था और अब पूर्व लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान इस पद पर नियुक्त किए गए हैं। श्री मनोज पांडे वर्तमान में भारत के आर्मी जनरल हैं, आर्मी चीफ के रूप में कार्य कर रहे हैं मनोज पांडे। भारत के रक्षा मंत्री के रूप में कार्य कर रहे हैं श्री राजनाथ सिंह। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसे सऊदी अरब के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं मोहम्मद बिन सलमान, सलमान बिन अब्दुल अजीज, मोहम्मद खालिद, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों हाल ही में किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज ने अपने बेटे और वारिस मोहम्मद बिन सलमान को देश का अगला प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। इसके पहले प्रधानमंत्री थे सलमान बिन अब्दुल अजीज, अब उनके पुत्र मोहम्मद बिन सलमान नए प्रधानमंत्री बनाए गए हैं सऊदी अरब को। मोहम्मद खालिद को रक्षा मंत्री बनाया गया है, ये भी सलमान बिन अब्दुल अजीज के पुत्र हैं और नए प्रधानमंत्री बन गए हैं मोहम्मद बिन सलमान। दोस्तों आपको बता दें सऊदी अरेबिया की राजधानी है रियाद, कैपिटल है रियाद और यहाँ की करेंसी है रियाल। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस हवाई अड्डे का नाम बदलकर शहीद भगत सिंह हवाई अड्डा कर दिया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं Delhi airport, Chandigarh airport, Amritsar airport और अंबाला एयरपोर्ट। तो दोस्तों हाल ही में शहीद आजम भगत सिंह जी की 115वीं जयंती के शुभ अवसर पर चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट कर दिया गया है, रीनेम कर दिया गया है चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम। और देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने एक कार्यक्रम को संबोधित किया और इस कार्यक्रम का अनावरण निर्मला सीतारमण जी के द्वारा किया गया। दोस्तों चंडीगढ़ आपको बता दें पंजाब तथा हरियाणा राज्य की राजधानी है। पंजाब के सीएम हैं श्री भगवंत मान और हरियाणा के सीएम हैं श्री मनोहर लाल खट्टर। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? ऑप्शन दिए गए हैं रोम, बाली, नई दिल्ली और रियो डी जेनेरियो। दोस्तों G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है इंडोनेशिया के बाली शहर में और इसमें भारत का प्रतिनिधित्व किया है भारत के कृषि मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर ने। दोस्तों इंडोनेशिया वर्तमान में G20 का अध्यक्ष है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है दोस्तों कि अगला 2023 में भारत अध्यक्ष होगा G20 का और 2000 G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन 2023 में भी नई दिल्ली में आयोजित होना है। इसके बाद 2024 में जो आयोजित होना है वो ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में होना है। दोस्तों यह 17वीं समिट है इससे पूर्व 16वीं समिट इटली की राजधानी रोम में आयोजित की गई थी। दोस्तों, G20 के बारे में जानते हैं। ग्रुप ऑफ 20, 29 राष्ट्र प्लस एक यूरोपियन यूनियन, 20 ऐसी विकासशील तथा विकसित अर्थव्यवस्थाओं का एक संगठन है जिसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1999 में। यह एक ऐसा वैश्विक मंच है जिस पर वैश्विक अर्थव्यवस्था, वित्तीय स्थिरता, जलवायु परिवर्तन तथा सतत विकास जैसे प्रमुख मुद्दे हैं G20 के ग्रुप ऑफ 20। इसमें वर्तमान में जो सदस्य हैं Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, South Korea, Turkey, United Kingdom, United States तथा यूरोपियन यूनियन। कुल 20 अर्थव्यवस्थाओं का यह एक संगठन है। 1999 में स्थापना हुई। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में झूलन गोस्वामी ने संन्यास की घोषणा की है, उनका संबंध किस खेल से है? ऑप्शन दिए गए हैं क्रिकेट, हॉकी, बैडमिंटन और फुटबॉल। दोस्तों, पूर्व भारतीय महिला क्रिकेट कप्तान झूलन गोस्वामी ने हाल ही में संन्यास की घोषणा कर दी है। महिला अंतर्राष्ट्रीय ODI cricket में सर्वाधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड है झूलन गोस्वामी के नाम पर। उन्होंने 204 वनडे इंटरनेशनल में कुल 255 विकेट लिए हैं और दुनिया की सर्वाधिक ODI cricket में सर्वाधिक विकेट लेने वाली पहली महिला खिलाड़ी हैं। 2007 में झूलन गोस्वामी को ICC women of the year पुरस्कार से नवाजा गया था। मूलतः पश्चिम बंगाल की रहने वाली हैं झूलन गोस्वामी। वर्ष 2010 में उन्हें अर्जुन अवार्ड से नवाजा जा चुका है। 2012 में पद्मश्री से भी नवाजा जा चुका है झूलन गोस्वामी को। और हाल ही में उन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है। उनका संबंध है क्रिकेट से। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसे कर्मचारी राज्य बीमा निगम एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं दिनेश खारा, राजेंद्र कुमार, MR Kumar या माधवी पुरी बुच। दोस्तों, हाल ही में एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन कर्मचारी राज्य बीमा निगम के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है श्री राजेंद्र कुमार को। ESIC employee state insurance corporation की बात करें दोस्तों, यह श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के अधीन कार्य करने वाली संस्था है। भारतीय कर्मचारियों के लिए बीमा धनराशि का प्रबंधन का कार्य करता है एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। 1952 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। दिनेश खारा की बात करें, दिनेश खारा वर्तमान में SBI के चेयरपर्सन के रूप में कार्य कर रहे हैं। SBI Bharat का सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक है। स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955। हेडक्वार्टर है मुंबई में।
MR Kumar LIC के चेयरमैन के रूप में कार्य कर रहे हैं। LIC है दोस्तों life insurance corporation of India, Bharatiya Jeevan Bima Nigam. Bharat की बीमा क्षेत्र की सबसे बड़ी कंपनी है LIC तथा भारत सरकार की सबसे बड़ी निवेशक कंपनी है LIC। Headquarter है मुंबई में। 1956 में LIC की स्थापना हुई थी। माधवी पुरी बुच वर्तमान में सेबी की प्रमुख के रूप में कार्य कर रही हैं। सेबी है security exchange board in India, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड। भारत में सभी प्रकार की प्रतिभूतियों का नियंत्रण एवं संचालन का कार्य करती है सेबी। वर्ष 1992 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर है मुंबई में और वर्तमान में माधवी पुरी बुच इसके चेयरमैन के रूप में कार्य कर रही हैं। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसे दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2020 से नवाजा गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, आने वाले एग्जाम्स में जरूर देखने को मिलेगा यह प्रश्न। दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2020। ऑप्शन दिए गए हैं विनोद खन्ना, अमिताभ बच्चन, रजनीकांत और आशा पारेख। तो दोस्तों हाल ही में भारत की राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में 68वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की घोषणा की। इसके अंतर्गत दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2020 भी प्रदान किया गया। दोस्तों आपको बता दें कि राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार का आयोजन सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा किया जाता है। वर्तमान में सूचना एवं प्रसारण मंत्री के रूप में कार्य कर रहे हैं श्री अनुराग ठाकुर। और दादा साहब फाल्के पुरस्कार भारत में सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है दादा साहब फाल्के। स्थापना हुई थी वर्ष 1969 में। 10 लाख की राशि प्रदान की जाती तथा एक प्रमाण पत्र दिया जाता है। पहला अवार्ड दिया गया था अभिनेत्री देविका रानी को। 2020 के लिए जो अवार्ड नवाजा गया है प्रसिद्ध अभिनेत्री आशा पारेख को यह पुरस्कार प्रदान किया गया था है। 2020 के लिए आशा पारेख को यह पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों 2019 में यह पुरस्कार दिया गया था अभिनेता रजनीकांत को। इससे पूर्व 2018 में अमिताभ बच्चन को पुरस्कार दिया गया था। 2017 में अभिनेता विनोद खन्ना को दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से नवाजा गया था। पहला अवार्ड दिया गया था देविका रानी, अभिनेत्री देविका रानी को वर्ष 1969 में, और इस वर्ष दिया गया है आशा पारेख को। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में जलदूत ऐप किस मंत्रालय के द्वारा विकसित किया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं कृषि मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय, सहकारिता मंत्रालय एवं जल शक्ति मंत्रालय। दोस्तों हाल ही में जलदूत एप्लीकेशन विकसित किया गया है ग्रामीण विकास मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा। ग्रामीण विकास मंत्रालय भारत सरकार ने देश भर के गांवों में चयनित कुओं में जल स्तर को मापने के लिए जलदूत नामक ऐप लॉन्च किया है। ग्राम रोजगार सहायक वर्ष में 2 बार मानसून से पूर्व तथा मानसून के बाद जल स्तर को मापेंगे।
और कुएं के जल स्तर को नापने के लिए यह एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है ग्रामीण विकास मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा। वर्तमान में ग्रामीण विकास मंत्री हैं श्री गिरिराज सिंह। गिरिराज सिंह वर्तमान में ग्रामीण विकास मंत्री। कृषि मंत्रालय के रूप में कार्य कर रहे हैं मंत्री के रूप में श्री नरेंद्र सिंह तोमर। सहकारिता मंत्री के रूप में कार्य कर रहे हैं श्री अमित शाह। जल शक्ति मंत्रालय के रूप में कार्य कर रहे हैं श्री गजेंद्र सिंह शेखावत। आगे बढ़ते हैं। विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन दिए गए हैं 25 सितंबर, 26 सितंबर, 27 सितंबर, 28 सितंबर। तो दोस्तों आपको बता दें कि प्रत्येक वर्ष 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस, वर्ल्ड टूरिज्म डे मनाया जाता है। पर्यटन के महत्व और हमारे समाज पर इसके प्रभाव के बारे में जागरूकता के लिए यह दिवस मनाया जाता है। वर्ष 1980 से यह दिवस मनाया जा रहा है। कौन सी संस्था के द्वारा मनाया जाता है? United Nations World Tourism Organization. इसके बारे में जानेंगे। United Nation World Tourism Organization यह यूनाइटेड नेशंस की पर्यटन के दिशा में कार्य करने वाली संस्था है। 1975 में स्थापित की गई थी। इसका हेडक्वार्टर है स्पेन की कैपिटल, स्पेन की राजधानी मैड्रिड में। दोस्तों प्रत्येक वर्ष एक मेजबान देश होता है। इस वर्ष इंडोनेशिया को मेजबान देश बनाया गया है और वर्ष 2022 के लिए जो थीम रखी गई है रीथिंकिंग टूरिज्म, इस वर्ष के लिए थीम रखी गई है। प्रत्येक वर्ष 27 दिसंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में दिलीप अस्वे को किस संस्थान का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है? दिलीप अस्वे को एमडी तथा चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नियुक्त किया गया है। ऑप्शन दिए गए हैं सेबी, आरबीआई, एनपीसीआई और एसबीआई। तो दोस्तों Dilip Asbe chief executive officer और एमडी नियुक्त किए गए हैं एनपीसीआई के। एनपीसीआई क्या है दोस्तों? National Payment Corporation of India. यह भारत सरकार वित्त मंत्रालय भारत सरकार के अंतर्गत कार्य करने वाली एक संस्था है। यह RBI Reserve Bank of India, भारतीय रिजर्व बैंक का एक प्रभाग है, उसके अंतर्गत कार्य करने वाला एक निगम है जिसमें खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन के लिए इसे बनाया गया है वर्ष 2008 में। हेडक्वार्टर है मुंबई में, आरबीआई के अंतर्गत कार्य करता है ये। और नए दिलीप अस्बे एमडी और सीईओ के रूप में कार्य करेंगे एनपीसीआई के, National Payment Corporation of India. SEBI क्या दोस्तों? 1992 में स्थापित हुआ, हेडक्वार्टर है मुंबई में और Security Exchange Board in India Bharat में सभी प्रकार की प्रतिभूतियों का नियंत्रण एवं संचालन का कार्य करता है सेबी। माधवी पुरी बुच वर्तमान में सेबी की चेयरपर्सन के रूप में कार्य करती हैं। RBI Reserve Bank of India, भारतीय रिजर्व बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है। 1 अप्रैल 1935 को स्थापित हुआ, हेडक्वार्टर है मुंबई में।
और शक्तिकांत दास वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर के रूप में कार्य कर रहे हैं। एसबीआई की बात करते हैं, भारत का सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। भारतीय स्टेट बैंक 1 जुलाई 1955 को स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर है मुंबई में। दिनेश कुमार खारा एसबीआई के चेयरपर्सन के रूप में कार्य कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं हैदराबाद, बेंगलोर, कोचीन और तिरुवनंतपुरम। तो दोस्तों कोचीन अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट को एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। दोस्तों यह पुरस्कार वैश्विक विमानन क्षेत्र में सर्वोच्च पुरस्कार के रूप में जाना जाता है और यह पुरस्कार दिया गया है कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। यह स्थित है दोस्तों केरला में। केरला की बात करें, राजधानी है तिरुवनंतपुरम। सीएम है श्री पी विजयन। गवर्नर के रूप में कार्य कर रहे हैं डॉक्टर आरिफ मोहम्मद खान। केरला में एराविकुलम तथा साइलेंट वैली जैसे प्रसिद्ध नेशनल पार्क स्थित है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में वंडारू विल्सन बाबू को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं मेडागास्कर, थाईलैंड, जापान और बांग्लादेश। दोस्तों हाल ही में वंडारू विल्सन बाबू को मेडागास्कर में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। Ambassador of India to Madagascar नियुक्त किए गए हैं वंडारू विल्सन बाबू। इससे पूर्व थाईलैंड में नागेश सिंह को थाईलैंड में भारत का एम्बेसडर नियुक्त किया गया था। जापान में नियुक्त किए गए हैं सीबी जॉर्ज, हाल ही में नियुक्त किए गए हैं। बांग्लादेश में श्री प्रणय वर्मा, ये हाल ही में नियुक्ति की गई है और विल्सन बाबू को मेडागास्कर में नियुक्त किया गया है। मेडागास्कर की बात करें तो पूर्वी अफ्रीकन तट पर इंडियन ओशियन में स्थित यह देश है मेडागास्कर। राजधानी है अंटाना नरीबो। प्रधानमंत्री के रूप में कार्य कर रहे हैं एंड्री राजोएलिना। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में जारी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 में भारत की रैंकिंग है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स वैश्विक नवाचार सूचकांक जारी किए गए हैं 2022 के और भारत ने 6 पायदान की छलांग लगाई है और 40वें पायदान पर पहुंच गया है भारत। 2021 में भारत को 46वां स्थान प्राप्त हुआ था।
दोस्तों, इस सूची में पहला स्थान प्राप्त किया है स्विट्जरलैंड में। विभिन्न देशों में नवाचार की क्षमता को प्रदर्शित करता है वैश्विक नवाचार सूचकांक ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। इसकी शुरुआत हुई थी वर्ष 2007 से। भारतीय उद्यमी और लेखक सौमित्र दास के प्रयासों से यह संभव हो पाया था। और दोस्तों, यह सूचकांक जारी किया जाता है world intellectual property organisation WIPO के द्वारा। यह यूनाइटेड नेशंस की एक संस्था है जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज, जो बौद्धिक संपदा होती है, उनको मान्यता प्रदान करता है। 1967 में स्थापित हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में और डेरन तांग वर्तमान में डायरेक्टर जनरल के रूप में कार्य कर रहे हैं वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के। बौद्धिक संपदा से तात्पर्य किसी व्यक्ति या संस्था द्वारा सृजित की गई वस्तु, कला इत्यादि से है, जिसमें ट्रेडमार्क, पेटेंट आदि शामिल होते हैं। और इस वर्ष भारत को 40वां स्थान प्राप्त हुआ है। दोस्तों, आपको बता दें कि 2015 में भारत की स्थिति थी 81 और बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया है भारत ने, और 2022 में यह स्थिति हो गई है 40वीं। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र किस कंपनी के द्वारा स्थापित किया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं Adani power, Tata power, Reliance power, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों, हाल ही में अदानी पावर के द्वारा अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड के द्वारा राजस्थान के जैसलमेर में दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र प्रारंभ किया गया। हाइब्रिड टाइप का यह सिस्टम है जिसमें विंड एनर्जी तथा सोलर सिस्टम्स दोनों लगाए गए हैं। 600 मेगावाट का सोलर तथा 150 मेगावाट का विंड एनर्जी पावर प्लांट ये बनाया जा रहा है अदानी पावर के द्वारा। इस प्रश्न का सही उत्तर है अदानी पावर। अदानी ग्रुप के जो चेयरमैन हैं श्री गौतम अदानी, टाटा के चेयरमैन हैं एन चंद्रशेखरन और रिलायंस समूह के चेयरमैन के रूप में कार्य कर रहे हैं मुकेश अंबानी। दोस्तों, हाल ही में ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स में अमीरों की सूची में तीसरा स्थान प्राप्त किया था गौतम अदानी। दुनिया में अमीरों की सूची में तीसरे स्थान पर हैं श्री गौतम अदानी। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में ऑपरेशन गरुड़ किस संस्थान के द्वारा प्रारंभ किया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं CBI, IB, NIA, raw. दोस्तों, हाल ही में CBI ने अवैध मादक पदार्थों की तस्करी के खिलाफ ऑपरेशन गरुड़ प्रारंभ किया गया है CBI के द्वारा। CBI आपराधिक एवं राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े मामलों की प्रमुख जांच एजेंसी है। 1963 में स्थापित हुई थी। सुबोध कुमार जायसवाल वर्तमान में डायरेक्टर जनरल के रूप में कार्य कर रहे हैं CBI के।
Central bureau investigation. IB की बात करते हैं दोस्तों, यह मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत आतंक एक एजेंसी है, भारत की जांच एजेंसी है, इंटेलिजेंस एजेंसी है। 1881 में स्थापित हुई थी और तपन डेका वर्तमान में IB प्रमुख के रूप में कार्य कर रहे हैं। NIA की बात करते हैं दोस्तों, आतंकवाद के खिलाफ जांच करने वाली प्रमुख जांच एजेंसी है NIA, national investigation agency, 2008 में स्थापित हुई थी। राधा विनोद राजू वर्तमान में NIA प्रमुख के रूप में कार्य कर रहे हैं। रॉ की बात करते हैं दोस्तों, यह एक सेक्रेट एजेंसी है भारत की, रिसर्च एनालिसिस विंग खुफिया एजेंसी है, 1968 में स्थापित हुई थी। सामंत गोयल वर्तमान में रॉ प्रमुख के रूप में कार्य कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में लता मंगेशकर पुरस्कार 2021 से किसे नवाजा गया है? ऑप्शन दिए गए हैं कुमार सानू, आनंद मिलिंद, शैलेंद्र सिंह या नौशाद। संगीत के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य हेतु प्रत्येक वर्ष मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा लता मंगेशकर पुरस्कार प्रदान किया जाता है। हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने 2021 के लिए जाने माने प्लेबैक सिंगर कुमार सानू को यह पुरस्कार से नवाजा है 2021 के लिए। इससे पूर्व 2020 में यह पुरस्कार दिया गया था संगीतकार आनंद मिलिंद को, जबकि 2019 में यह पुरस्कार प्रदान किया गया था संगीतकार शैलेंद्र सिंह को। 1984 में यह पुरस्कार स्थापित किया गया था और पहला पुरस्कार प्रदान किया गया था नौशाद को, सिंगर नौशाद को। दोस्तों 1984 में इसकी स्थापना हुई, 2 लाख की राशि प्रदान की जाती है। इसका आयोजन होता है मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में। दोस्तों आपको बता दें कि इंदौर भारत का सबसे स्वच्छ शहर है। स्वच्छता सर्वेक्षण सर्वे में लगातार छह बार से टॉप पर है इंदौर। बहुत महत्वपूर्ण जानकारी जानते हैं लता मंगेशकर जी के बारे में। लता मंगेशकर जी का जन्म 28 सितंबर 1929 को इंदौर शहर में हुआ था और 28 सितंबर को हाल ही में उनकी जयंती मनाई गई है। भारत की जानी मानी मशहूर गायिका लता मंगेशकर जी का वर्ष 2022 में ही निधन हो गया था। उन्हें वर्ष 1989 में सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार दादा फाल्के से नवाजा गया तथा भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से नवाजा गया है। वर्ष 2001 में उन्हें स्वर कोकिला तथा स्वर साम्राज्ञी के रूप में भी जाना जाता है और हाल ही में उनके नाम से जो पुरस्कार है लता मंगेशकर पुरस्कार कुमार सानू को 2021 के लिए प्रदान किया गया है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। दोस्तों लता मंगेशकर दूसरी ऐसी भारतीय महिला हैं जिन्हें भारत रत्न से नवाजा गया है। भारतीय गायिका हैं। पहली हैं MS Subbulakshmi, उसके बाद दूसरी singer to receive Bharat Ratna 2001 में लता मंगेशकर जी। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में 36वें राष्ट्रीय खेलों की शुरुआत कहाँ की गई है? ऑप्शन दिए गए हैं दिल्ली, गोवा, अहमदाबाद और भुवनेश्वर। दोस्तों 36वें राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी गुजरात राज्य कर रहा है। 29 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने अहमदाबाद में औपचारिक उद्घाटन किया। अहमदाबाद में उद्घाटन किया गया। इस बार मलखंब तथा योगासन को शामिल किया गया है। दोस्तों इससे पहले सावज शुभंकर घोषित किया गया था, मैस्कॉट बनाया गया था सावज, जिस ये गुजराती शब्द है जिसका मतलब होता है एशियाटिक लायन। एशियाटिक लायन और एशियाटिक लायन गुजरात में स्थित गिर नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। इसके लिए टैग लाइन रखी गई है स्पोर्ट ऑफ यूनिटी। दोस्तों आपको बता दें कि मॉडर्न नेशनल गेम्स की शुरुआत 1985 में नई दिल्ली में की गई थी। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के द्वारा ये आयोजित किए जाते हैं। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की स्थापना हुई थी वर्ष 1927 में। हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। इसके प्रेसिडेंट के रूप में कार्य कर रहे हैं श्री आदिल सुमरीवाला। इससे पूर्व वर्ष 2015 में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया था केरला में। आगामी राष्ट्रीय खेल यानी 37वें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया जाएगा छत्तीसगढ़ में और इस वर्ष आयोजन किया जा रहा है गुजरात में। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसे हॉकी इंडिया के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं दिलीप तिर्की, कल्याण चौबे, सौरभ गांगुली और नरेंद्र बत्रा। तो दोस्तों हाल ही में हॉकी इंडिया के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है पूर्व भारतीय हॉकी कप्तान दिलीप तिर्की को। दिलीप तिर्की भारतीय हॉकी टीम के कप्तान रहे हैं। वर्ष 2004 में पद्मश्री तथा 2002 में अर्जुन अवार्ड से नवाजे जा चुके हैं दिलीप तिर्की। हॉकी इंडिया की बात करें तो भारत में हॉकी खेलों की सर्वोच्च नियामक संस्था हॉकी इंडिया 2009 में स्थापित हुई। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। कल्याण चौबे को हाल ही में अखिल भारतीय फुटबॉल संघ ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के प्रेसिडेंट के रूप में नियुक्त किया गया है। भारत में फुटबॉल खेलों की सर्वोच्च नियामक संस्था है अखिल भारतीय फुटबॉल संघ, 1935 में स्थापित हुई। हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। सौरभ गांगुली भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI के प्रेसिडेंट के रूप में कार्य कर रहे हैं। BCCI cricket खेलों की सर्वोच्च नियामक संस्था है, स्थापित हुई 1928 में, हेडक्वार्टर है मुंबई में। आगे बढ़ते हैं। भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन दिए गए हैं तेलंगाना, महाराष्ट्र, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश। तो दोस्तों भारत का पहला फॉरेस्ट्री यूनिवर्सिटी की स्थापना की जाएगी तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में। और भारत दुनिया में रूस तथा चीन के बाद फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी स्थापित करने वाला तीसरा देश बन जाएगा। दोस्तों आपको बता दें कि प्रत्येक वर्ष फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट जारी की जाती है। Indian state of forest report. Indian state of forest report के अनुसार भारत में मध्य प्रदेश सर्वाधिक वन क्षेत्र तथा फॉरेस्ट कवर वाला राज्य है मध्य प्रदेश। तेलंगाना की बात करते हैं, राजधानी है हैदराबाद। के चंद्रशेखर राव वर्तमान में तेलंगाना के सीएम के रूप में कार्य कर रहे हैं। टी सौंदरराजन तेलंगाना की गवर्नर के रूप में कार्य कर रही हैं। हाल ही में काकती रामप्पा मंदिर को वर्ष 2021 में यूनेस्को विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। तेलंगाना में महावीर हरीना मृगवानी जैसे प्रसिद्ध नेशनल पार्क स्थित हैं। दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण फॉरेस्ट से रिलेटेड संस्थान है, मैं आपको बता देता हूं। Indira Gandhi national forest academy, Indira Gandhi national forest academy यह है देहरादून में। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट 1906 में स्थापित हुआ, यह है देहरादून में। ये महत्वपूर्ण संस्थान है फॉरेस्ट से रिलेटेड। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस द्वीप समूह को देश का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, दमन एवं दीव, दादरा एवं नगर हवेली। तो दोस्तों हाल ही में अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह को केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय गजेंद्र शेखावत ने देश का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया है। अंडमान एवं निकोबार के सभी गांवों में हर घर जल प्रमाणित और खुले में शौच मुक्त गांव के रूप में सत्यापित किया गया है अंडमान निकोबार द्वीप समूह को। इससे पूर्व गोवा राज्य को हर घर जल प्रमाणित राज्य घोषित किया गया था। अंडमान निकोबार की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। लेफ्टिनेंट DK Joshi वर्तमान में अंडमान निकोबार के लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में कार्य कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में भारत सरकार ने किस देश की तेल कंपनी पेट्रोब्रास के साथ समझौता किया है? ऑप्शन दिए गए हैं इराक, सऊदी अरब, UAE और ब्राज़ील। हाल ही में भारत सरकार ने पेट्रोब्रास के साथ 2 मिलियन टन कच्चे तेल की खरीद के लिए समझौता किया है और यह है ब्राज़ीलियन कंपनी, ब्राज़ील की कंपनी है। दोस्तों आपको बता दें कि भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा तेल आयातक देश है। सबसे पहले स्थान पर है अमेरिका, दूसरे स्थान पर है चाइना, इसके बाद भारत तीसरे स्थान पर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा तेल आयातक देश है। भारत को सर्वाधिक तेल आपूर्ति करता है, पहले स्थान पर है इराक, दूसरे स्थान पर सऊदी अरेबिया और तीसरे स्थान पर यूएई। ब्राज़ील की तेल कंपनी है, ऑयल कंपनी पेट्रोब्रास, जिसके साथ हाल ही में भारत ने समझौता किया है तेल आपूर्ति के लिए। ब्राज़ील की राजधानी है ब्राज़ीलिया। जायरे बोल्सोनारो वर्तमान में ब्राज़ील के राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर रहे हैं। दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स के माध्यम से अपने अमूल्य सुझाव अवश्य दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आने वाले समस्त वीडियो से अपडेट रहने के लिए बेल आइकन्स को भी दबा दें। धन्यवाद।